Hi mommies and daddies, welcome back to momcom India बच्चों को अगर मच्छर काट जाए या कोई और इंसेक्ट काट जाए तो उसको आप कैसे ट्रीट करते हो ये question मुझसे बहुत पूछा जाता है और इसी question का answer मैं इस वीडियो में दूँगी along with prevention की इन सब bites को हम prevent कैसे कर सकते हैं तो अगर ये topic आपको interest करता है तो इस वीडियो को पूरा देखिए हमारे channel को subscribe जरूर कीजिए और हमारे social media handles, Instagram, Facebook पे हमें जरूर follow कीजिए IDs नीचे दिये गए हैं आई ये video start करते हैं बच्चों को घर के कोनों में खेलना बहुत पसंद आता है पाक में जाके अलग-अलग जगाओं पे खेलना बहुत पसंद आता है उन्हें control करना मुश्किल होता है हर time इसी लिए बच्चों को बहुत आसानी से मच्छर काट जाते हैं या कोई और insects, spider वगएरा भी जैसे काट जाते हैं और खुजला-खुजला के बच्चा जो काटनी अली जगा होती है उस पे चोट लगवा लेता है या उस पे जखम कर लेता है इस वज़ा से काफी बच्चे इतने परिशान होते हैं कि वो काफी irritable भी हो जाते हैं, सो भी नहीं पाते हैं और cranky भी हो जाते हैं तो as parents हम immediately क्या steps ले सकते हैं इसको treat करने के लिए मैं आपको वो बताती हूँ जैसे कबीर के साथ अगर कभी ऐसा हो जाता है कि उसको कुछ काट गया है तो मैं क्या करती हूँ कि मैं सबसे पहले जो जगा है जहां पर उसको काटा है उसको मैं धो लेती हूँ एक antibacterial या एक antiseptic solution के साथ कोई soap के साथ मैं उसको धो लेती हूँ ताकि जो भी bacteria वगेरा कुछ होता है उस जगा पे वो आराम से निकल जाए सबसे बहले मैं उसको धो लेती हूँ उसके बाद एक चीज जिसको मैं trust करती आ रही हूँ बहुत time से and I'm so thankful for this product वो है Momma Earth का after bite roll-on यह मचरों की bite पे नहीं बट other insects bite पे भी बहुत अच्छा काम करता है बहुत simple सा roll-on है मैं आपको इसे open करके दिखाती हूँ यह इस तरीके का है काफी time पहले मैंने इसको खरीदा था और यह bottle लंबी चलती है जो area है जहाँ पे बच्चे को मचर काटा है या को insect काटा है उसके उपर मैं इसको लगा देती हूँ और अगर मुझे repeat करने की जरूरत लगती है तो थोड़ी थोड़ी देर बाद मैं इसको repeat कर देती हूँ और गाइस मैंने इससे जो सबसे major difference देखा है वो यह है कि कबीर को इससे खुझली की जो problem है वो नहीं होती कबीर को बहुत जल्दी swelling हो जाती है उसको खुझली बहुत जादा होती है बट यह use करने के बाद उसको खुझली नहीं होती है swelling जल्दी कम हो जाती है redness जल्दी कम हो जाती है और जहां पे मच्छर काटा है वो area भी बहुत जल्दी अपने आप heal करने लग जाता है बस इन दोनों चीजों के अलावा मैं और कुछ नहीं करती हूँ मुझे कुछ करने की जरूत नहीं परती है और luckily इससे बहुत फरक पढ़ जाता है यह जो आप bottle देख रहे हो यह 40 ml की bottle है 249 रुपीज इसका MRP है इसको कोई लगाने से skin में irritation मैंने कबीर के कभी ने देखी उसको हाथ पे भी मच्छर काटता है उसको माथे पे भी काटता है गले भी मतलब सारे sensitive areas में भी अगर काटा है तब भी मैंने कोई irritation नहीं देखा है तो यह बिलकुल safe है, dermatologically tested है बच्चों की sensitive skin के ओपर तो हर तरीके से यह बिलकुल safe है बच्चों के लिए use कने के लिए So this is my go-to product whenever Kabir has a bite In fact, मुझे याद है कि मेरी अभी recently एक friend की daughter, जो Kabir की age की है उसको बहुत जादा bites हो गई थी leg पे अभी जैसे यह जो season चल रहा है बारिशो का इसमें बड़े अलग-अलग तरह के insects हो रहे है not only mosquito तो उसको समझ ही नहीं आ रहा था कि इसको किस तरह का इंसेक्ट ने काटा है क्या bite हो और पूरी लेट पे चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे दाने हो गए थे तो उसने भी मेरे रेकमेंडेशन पे यह product use किया और उसने भी मुझे बताया कि मानसी it worked wonders मतलब उसने school भी बच्चे को नहीं भीजाता इस चकर में but then the child immediately recovered और फटा-फट से was back to play so that way मुझे product काफी अच्छा लगा बट हमेशा कहते है ना prevention is better than cure मैं भी कोशिश करते हूं कि जितना हो सके मैं इसे चीजों को avoid करूं इनको prevent करने की कोशिश करूं और इसी लिए मैं use करती हूं mama earth की mosquito replant range ये जो range आप देख रहे हो इसमें बहुत सारे अलग-अलग products है different ages के लिए तो basically आपका baby जिस भी age का हो आपको उस age के accordingly इन में से कुछ ना कुछ product मिल ही जाएगा before मैं details में जाओं मैं आपको कुछ common बाते बता देती हूं mama earth की mosquito replant range के बारे में सबसे important बात ये है कि ये 100% deet free है, ये natural है, इन में कोई harmful chemical, pesticides, insecticides, alcohol, phallets, ये सब चीजे बिलकुल भी नहीं है इन में से कुछ ऐसे products हैं जो fabric पे लगते हैं और वो products fabric पे stain नहीं छोडते हैं, so that way they are very good कुछ products हैं जो skin पे directly लगते हैं, and क्यूंकि बच्चों की skin बहुत sensitive होती है, तो ये dermatologically tested है अब बच्चे हैं, अगर उनको कुछ लगाया जाएगा तो वो गलती से मूँ में भी डाल सकते हैं, so from that perspective भी ये बिलकुल safe हैं अगर गलती से बच्चे ने इसको मूँ में डाल लिया इन में जो ingredients हैं, वो ingredients हैं, जो हम normally भी home remedies में use करते हैं, ingredients बहुत clearly products के ओपर लिखे गए हैं, तो आप वो पढ़ सकते हो, जैसे citronella oil, lemongrass oil, peppermint oil, lavender oil, ये सारे हमारे regular uses में भी आते हैं, और ये insect bites वगरा के लिए ही काफी जादा use होते हैं, smell जो है, इसकी बिलकुल mild है, तो वो irritation cause नहीं करती है, travel friendly है, चोटी-चोटी bottles है, specially जब हम travel करते हैं, holiday पे जाते हैं, अकर बच्चे को मच्छर काट जाए, या को insect bite हो जाए, तो हम जादा घबरा जाते हैं, तो उसके लिए आपने मेरे सारे vlogs में देखा होगा, मैं ज़रूर carry करती हूँ, तो leak वगरा भी नह आपको एक pack में जो 199 रुपीज का है, the best part about these patches is कि ये waterproof patches है, बारा घंटे तक कि ये protection offer करते हैं, आप इसे कहीं पे भी लगा सकते हो, बच्चे की आपने T-shirt पे लगा दिया, bag पे, nicker पे लगा दिया, shoes के पास लगा दिया, pram, bags, school bags, कहीं पे भी आप इसे लगा सकते हो, तो Ubon Babies के लिए आप इसे यूज कर सकते हो, उनकी cot पे, उनके pillow के पास आप इसे अराम से लगा सकते हो, अगला product है, ये fabric roll-on, इसको मैं बहुत जादा यूज करती हूँ, आपने मेरे अकसर vlogs में मुझे देखा होगा, कबीर को ये लगाते हो, जब वो पाक जा रहा होता है, त आप directly skin पे लगा सकते हो, ये थोड़े बड़े बच्चों के लिए है, जैसे अब कभी, अगर कभी shorts पैन के पाक जाना चाता है, या half t-shirt पैन के पाक जाना चाता है, और मुझे पता है कि इस ताइम पे insects काफी जादा होते हैं, तो मैं directly उसकी skin पे लगा देती हूँ, बिल् महीने से उपर के बच्चों पे आप यूज कर सकते हो, आप इसे skin पे लगा सकते हो, आप इसे कपडो पे भी लगा सकते हो, जैसे आपको comfortable हो, मैं कपडो पे लगाती हूँ, क्योंकि skin के लिए जैसे मैं बताया, मैं gel use करती हूँ अब, और last है ये body roll on, तो ये आप directly body पे सकते हो, तो ये 40 ml की bottle है, ये 99 रुपीज का है, ये भी up to 8 hours protection देता है, तो जैसे आपने देखा, ये range बहुत ही extensive है, हर किसी के लिए आपको इसमें कुछ ना कुछ मिल जाएगा, आपकी need के accordingly, आपके budget के accordingly, ये range आपको और economical पढ़ सकता है, using our coupon code MOMCOM20, जिससे आपको 20% और discount म सकता है, MAMA EARTH के किसी भी product पे, links जो है नीचे description box में दिये गए है, MAMA EARTH के सारे products online भी available है, और काफी retail stores में भी आपको मिल जाएंगे, आप उनकी website पर जाके देख सकते हो, ये कहां available है, nearest retail store पे, apart from that मैं आपको ये बता दो कि MAMA EARTH Asia का first made safe certified brand है, उनके products 100% natural है, tested है, so safe है, त readily available, thank you so much for watching MomCom India, bye-bye.